नमस्कार, HEALTHIAN KITCHEN में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोग के साथ मखाने की एक बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बड़े और बच्चे सब खाना पसंद करते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। Caramel Makhana बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई में लिया है आधा चम्मच घी। जब घी थोड़ा गर्म हो जाए तो उसमें डालेंगे मखाने। मखाने को हमें धीमी आंच पर कुरकुरा होने तक भुनना है। अगर हम मखाने को हाई फ्लेम पर भूनते हैं तो Makhana कुरकुरा भी नहीं होगा और वो जलने लगेगा। तो आप देख सकते हैं Makhana इस तरह से एकदम क्रिस्पी भुन चुका है। अब इसे एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे। अब उसी कढ़ाई में डालेंगे तोड़ा हुआ गुड़। गुड़ जले ना इसलिए डालेंगे इसमें लगभग दो चम्मच पानी। पानी डालकर इसे एक स्पैचुला की सहायता से लगातार चलाएंगे। अब यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को एकदम लो रखेंगे और लगातार चलाते हुए गुड़ को पिघलने तक हम पकाएंगे। गुड़ को अच्छे से पिघलने तक हम लगातार चलाते हुए पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं गुड़ अच्छे से पिघल चुका है और इसे हम लगातार चलाते हुए लगभग दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। अब थोड़ी देर बाद ही आप देख सकते हैं कि गुड़ का कलर थोड़ा चेंज हो चुका है। तो इसे एक छोटी सी कटोरी में पानी लेंगे और उसमें गुड़ के कुछ ड्रॉप डालकर इसे ठंडा होने के बाद देखेंगे। तो आप देख सकते हैं ये गुड़ अभी भी खींच रहा है। तो यहाँ पर हमारा गुड़ अच्छे से पका नहीं है। अब इसी तरह से लगातार चलाते हुए लगभग इसे एक मिनट और पकाएंगे। एक मिनट के बाद इसे फिर से चेक करेंगे कि गुड़ अच्छे से पका है या नहीं। तो कटोरी में लेंगे थोड़ा सा पानी और एक दो ड्रॉप गुड़ की चाशनी को डालेंगे और इसे तोड़ कर देखेंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से टूट रहा है। तो इसका मतलब गुड़ अच्छे से पक चुका है। Caramel Makhana को और भी टेस्टी बनाने के लिए इसमें डालेंगे आधा चम्मच घी और इसमें डालेंगे दो चुटकी खाने वाला सोडा। घी डालने से गुड़ और मखाने में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और मीठा सोडा डालने से गुड़ अच्छे से फूलता है। तो आप देख सकते हैं गुड़ का कलर भी चेंज हो चुका है। अब गुड़ की चाशनी बनकर रेडी है। आप चाहें तो इसी समय आप ड्राई फ्रूट को भी क्रश करके डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर डाल रही हूँ भुने हुए सफ़ेद तिल दो चम्मच। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, मन है तो डालें, नहीं तो इसे स्किप कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे और यहाँ पर गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे, नहीं तो गुड़ जलने लगेगा और उसमें एक कड़वा सा टेस्ट आ जाएगा। अब इसमें हम ऐड करेंगे भुने हुए मखाने। मखाने डालने के बाद इसे लगातार चलाते रहेंगे, जिससे मखाने के ऊपर गुड़ की एक अच्छी सी कोटिंग हो जाए। इसे तब तक हम चलाएंगे जब तक कि गुड़ थोड़ा ठंडा न हो जाए। Caramel मखाने बहुत ही टेस्टी होता है। टेस्टी के साथ साथ ये बहुत ही हेल्दी होता है। ये आप अपने बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं या फिर बच्चों को इवनिंग स्नैक्स के तौर पर भी दे सकते हैं।
अगर आपने कभी Caramel Makhana नहीं बनाया है तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये बहुत ही आसान है और झटपट बनकर तैयार हो जाती है। तो आप देख सकते हैं मखाने के ऊपर गुड़ की एक अच्छी सी कोटिंग हो चुकी है और Makhana थोड़ा ठंडा भी हो चुका है। अब अब इसे अपने हाथों की सहायता से इसे अलग कर लेंगे, जिससे कि एक एक Makhana अलग अलग हो जाएगा और ये बहुत ही क्रंची बनकर तैयार हुआ है। अब इस Caramel Makhana को एक एयर टाइट कंटेनर में हम बंद करके रख लेंगे, जिससे ये काफ़ी लंबा चलेगा। तो आप देख सकते हैं कितना टेस्टी और हेल्दी Caramel Makhana इतनी आसानी से बनकर घर में तैयार हो गया। अगर आप लोगों को मेरी बनाई हुई रेसिपी पसंद आती है तो रेसिपी को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।